बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S P study point पर। मैं सोनू आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की ये क्लास है BSc 2nd semester के लिए, जिसमें आज हम केमिस्ट्री का सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं। ऐसे छात्र छात्राएं जिनका फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम हो चुका है और वो अब सेकंड सेमेस्टर में हैं और वो केमिस्ट्री का सिलेबस जानना चाहते हैं कि सेकंड सेमेस्टर केमिस्ट्री के अंतर्गत आपको क्या पढ़ना है, कौन सी बुक आपको पढ़नी पड़ेगी सेकंड सेमेस्टर में, आपकी जो बुक रखी जाएगी वो कितने यूनिट्स में डिवाइड है और होल सिलेबस आपका सेकंड सेमेस्टर में क्या रहेगा, कितने नंबर के प्रैक्टिकल होंगे, इन सभी बातों को आज मैं समझाने का प्रयास करूंगा। दोस्तों आपको बता दूं, जो मैं सिलेबस आज बताने वाला हूं केमिस्ट्री का, ये आपके एनईपी के अकॉर्डिंग बताने वाला हूं। एनईपी 2020 में लागू हुई थी, जिसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कहते हैं, 2020 में लागू हुई है। इसके तहत सभी यूनिवर्सिटी का पाठ्यक्रम सेम कर दिया गया है, तो आप चाहे जिस यूनिवर्सिटी से हों सभी में यही पाठ्यक्रम लागू होगा। तो चलिए दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं आज के इस सिलेबस को, BSc 2nd semester chemistry के सिलेबस को। तो आपको बता दें सेकंड सेमेस्टर में जो बुक रखी गई है दोस्तों केमिस्ट्री के लिए, उसका नाम है bio organic and medicinal chemistry. Part A में आपका है बायो ऑर्गेनिक और पार्ट बी में आपकी है medicinal chemistry. Bio organic and medicinal chemistry ये आपके बुक का नाम है, बुक के यानी पेपर के टाइटल का नाम है, ठीक है। तो जब आप मार्केट में बुक लेने जाएंगे तो आप bio organic and medicinal chemistry के नाम से ज़रूर देखेंगे बुक, तभी आपको ये बुक मिलेगी। चलिए सिलेबस को हम डिस्कस करते हैं। दोस्तों आपका जो होल सिलेबस है केमिस्ट्री का वो 8 यूनिट में डिवाइड है, जैसा कि फर्स्ट सेमेस्टर में, तो आपको 8 यूनिट्स पढ़ने पड़ेंगे सेकंड सेमेस्टर में। बुक का नाम आपको पता ही चल गया है, बुक का जो आपके नाम है वो है bio organic and medicinal chemistry. अब हम डिस्कस करते हैं पूरे सिलेबस को। तो यूनिट नंबर फर्स्ट जो आपकी है उसका नाम है केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का रसायन, ये आपका पहला यूनिट है। अब केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट के अंतर्गत आपको पढ़ना क्या क्या रहेगा, तो सबसे पहले तो आप समझ लीजिए कि केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट में कम्प्लीटली आप कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में अध्ययन करेंगे, कम्प्लीटली होल, ठीक है। अब कार्बोहाइड्रेट्स में आप कार्बोहाइड्रेट्स के टाइप्स पढ़ेंगे, इसके प्रकार कितने हैं और इसका क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन देखने को आपको मिलेगा। साथ ही साथ इसी के अंतर्गत पढ़ेंगे reducing and non reducing sugar, reducing and non reducing sugar. इसी के अंतर्गत आप पढ़ेंगे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज और माल्टोज क्या होता है, स्टार्च क्या होता है, ग्लूकोज का जो साइक्लिक स्ट्रक्चर बनेगा वो किस प्रकार से बनेगा, ठीक है, किलियानी फिशर सिंथेसिस मॉडल और वोल्फ मेथड किस प्रकार से आप बनाएंगे, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट्स का मतलब आप समझ गए। इसमें जनरली अगर मैं बता दूं कार्बोहाइड्रेट्स में, तो आपको कार्बोहाइड्रेट्स के टाइप्स, क्लासिफिकेशन, उसके बाद में आप पढ़ेंगे ग्लूकोज।
ग्लूकोज पढ़ेंगे, इसी के अंतर्गत आप पढ़ेंगे फ्रक्टोज, इसी के अंदर सुक्रोज पढ़ेंगे, स्टार्च और माल्टोस और लैक्टोज के बारे में यहीं पर आप पढ़ेंगे। तो ये यूनिट नंबर फर्स्ट है आपका, यूनिट नंबर फर्स्ट, जिसमें केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट का अध्ययन करना रहेगा आपको। सेकंड यूनिट है chemistry of protein. Chemistry of protein यानी प्रोटीन के बारे में पूरा आपको विस्तृत जानकारी रखनी है प्रोटीन्स के बारे में। प्रोटीन क्या होती है, क्लासिफिकेशन। अब प्रोटीन जब पढ़ेंगे तो इसमें एमिनो एसिड के बारे में पढ़ेंगे आप। किसके बारे में पढ़ेंगे? एमिनो एसिड किस प्रकार से प्रिपेयर किया जाता है, ज्यूटर आयन स्ट्रक्चर कैसा रहेगा, आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट जो पूछी जाती रहती है हमेशा, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी और क्वार्टरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन, प्रोटीन के स्ट्रक्चर पूछे जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। जिसमें मैकेनिज्म आप पढ़ेंगे, एंजाइम्स के बारे में आप प्रोटीन्स में ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है न्यूक्लिक एसिड, प्रोटीन्स का क्लासिफिकेशन, प्रोटीन्स के टाइप्स और एंजाइम से रिलेट, रिलेटेड चीज़ें आप सेकंड यूनिट के अंतर्गत पढ़ेंगे। यूनिट नंबर फर्स्ट आपका है chemistry of carbohydrate, unit number second आपका रहेगा केमिस्ट्री ऑफ प्रोटीन। अब थर्ड यूनिट जो आपकी है वो रहेगी दोस्तों chemistry of nucleic acid. Nucleic acid के बारे में पढ़ेंगे आप, न्यूक्लिक एसिड। अब न्यूक्लिक एसिड में आप पढ़ेंगे एडानिन क्या होती है, एडानिन के बारे में पढ़ेंगे, गुआनिन के बारे में पढ़ेंगे, डीएनए का स्ट्रक्चर आप इसी के अंतर्गत पढ़ेंगे, डीएनए और आरएनए, डीएनए और आरएनए। डीएनए का वाटसन एंड क्रिक मॉडल इसी में पूछा जाएगा, biological role of DNA and RNA इसमें पढ़ेंगे, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन की प्रक्रिया भी इसमें पढ़ेंगे, साइटोसिन क्या होती है, न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में अंतर डिफरेंस इसी के अंतर्गत पढ़ेंगे। तो यूनिट नंबर थर्ड आपका है। यूनिट नंबर फोर आपका जो रहेगा वो है दोस्तों इंडक्टरी मेडिसिनल केमिस्ट्री, जिसे हिंदी में कहते हैं परिचयात्मक औषधीय रसायन। इसके अंतर्गत आपको पढ़ना है ड्रग डिस्कवरी, यानी कि दवा के बारे में ड्रग डिस्कवरी। इसी के अंतर्गत आप पढ़ेंगे दोस्तों साइटोक्लोरोफेनोकॉल और N H two group O H group का जो समूह होता है कैसे कॉम्बिनेशन करेंगे इसके बारे में आप पढ़ेंगे। तो मेडिसिनल केमिस्ट्री में पैरासीटामॉल का प्रिपरेशन आप किस प्रकार से करेंगे, क्लोरोबेंजीन किस प्रकार से बनाएंगे, सल्फा एसिटामाइड किस प्रकार से बनाएंगे और इसी के अंतर्गत डीडीटी का निर्माण भी आपको देखने को मिलेगा। इसमें मैकेनिज्म पूछी जाती रहती है। एचआईवी और एड्स से रिलेटेड चीज़ें आप देखेंगे इसी के अंदर एचआईवी और एड्स में कौन सी आ, किस प्रकार की बीमारी है, ये कैसे इसके रोकथाम की जाएगी, तो इसके बारे में आप पढ़ेंगे। यानी होल आप यूनिट नंबर चार में समझ लीजिए कि जो आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन है औषधीय रसायन के बारे में आपको यूनिट नंबर चार के अंतर्गत पढ़ना है।
पांचवा यूनिट आपका दोस्तों जो है ये है आपका सॉलिड स्टेट, ठोस अवस्था। ठोस अवस्था में आप पढ़ेंगे स्पेस लैटिक के बारे में। सॉलिड स्टेट में लैटिक, स्पेस लैटिक क्या होती है, यूनिट सेल क्या होते हैं, यूनिट सेल क्या है। इसी के अंदर क्रिस्टलोग्राफी पढ़ेंगे, law of constancy of interference angles पढ़ेंगे। इसी में आप एक्सरे ऑफ डिफ्रैक्शन पढ़ने को मिलेगा आपको, ब्रैग्स का इक्वेशन देखने को मिलेगा सॉलिड स्टेट में, ब्रैग का इक्वेशन जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ब्रैग का इक्वेशन जो पूछा जाता रहता है। इसी में आप पढ़ेंगे determination of crystal structure, N A C L का स्ट्रक्चर आप इसी में देखेंगे, के सी एल का स्ट्रक्चर किस प्रकार से बनेगा, सी एस सी एल का पाउडर, अ, मेथड किस प्रकार से आप बनाएंगे। तो ये आपको सॉलिड स्टेट में पढ़ना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। अब यूनिट नंबर छः, यूनिट नंबर छः आपकी है इंट्रोडक्शन टू पॉलीमर्स, यानी पॉलीमर्स का परिचय। पॉलीमर्स के बारे में आपको, अ, पढ़ना है यूनिट नंबर छः में, जिसमें आप मोनोमर, ओलिगोमर, पॉलीमर्स क्या होते हैं, इनका क्लासिफिकेशन किस प्रकार से करेंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर इसी के अंतर्गत पढ़ेंगे। सिंथेटिक आप लीनियर क्रॉस लिंकेड नेटवर्क किस प्रकार से आप देखने को मिलेगा, इसी के अंतर्गत आप पढ़ेंगे दोस्तों क्रोमेटोग्राफी, जेल परमिएशन ऑफ क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। तो आप एक प्रकार से ये जो पॉलीमर्स का परिचय है, इसमें आप विभिन्न प्रकार के पॉलीमर्स जो हैं उसमें सिलिकॉन और फॉस्जीन जो सबसे इम्पोर्टेंट होता है, सिलिकॉन का प्रिपरेशन पूछा जाता है, silicones preparation method of silicones and phosgene जो सबसे इम्पोर्टेंट है आपके इस चैप्टर का, तो ये आपको देखने को मिलेगा, पढ़ने को मिलेगा इसमें। यूनिट नंबर आठ जो कि आपकी है kinetic and mechanism of polymerization, बहुलकीकरण की क्रियाविधि तथा बलिगति। दोस्तों यूनिट नंबर आठ, इसमें आपको पॉलीमराइजेशन टेक्निक्स देखने को मिलेगा, जिसमें आप पढ़ेंगे एडिशन और चैन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन क्या होती है, फ्री रेडिकल्स क्या है, वाइनिल क्लोराइड किस प्रकार से बनाएंगे, जिग्लर नाटा पोलराइजेशन किस प्रकार से करेंगे आप, ठीक है। स्टेप स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन क्या होता है, पॉलीमराइजेशन क्या है, पॉलीएस्टर्स क्या होती है, phenol, formaldehyde, resin, urea, formaldehyde से रेजिन किस प्रकार से आप बनाएंगे, ये सभी बातों को आप पढ़ेंगे यूनिट नंबर आठ के अंतर्गत। अगर बेसिक चीज़ें बताएं कि बहुलकीकरण की प्रक्रिया में आप क्या पढ़ेंगे, तो इसमें मेन मेन जो आपका है वो है Ziegler Natta polymerization, vinyl chloride, vinyl polymers और condensation of step growth polymerization. Polyester क्या होते हैं, पॉलीएमाइड क्या है, फिनॉल क्या होता है, फॉर्मल्डिहाइड और रेजिन क्या है, इनके बारे में आप यूनिट नंबर सात के अंतर्गत पढ़ेंगे।
यूनिट नंबर आठ आपकी है सिंथेटिक डाई। सिंथेटिक डाई यानी सिंथेटिक रंग। इसमें आप पढ़ेंगे कलर्स के बारे में कि विभिन्न प्रकार के जो कलर हैं वो कैसे तैयार किए जाते हैं, कलर कैसे बनते हैं, इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्सेप्ट क्या है, क्लासिफिकेशन डाई का इसमें, ठीक है, क्लासिफिकेशन देखने को मिलेगा, क्लासिफिकेशन आप इसका पढ़ेंगे। केमिस्ट्री और सिंथेटिक मिथाइल ऑरेंज क्या है, मिथाइल ऑरेंज कैसे प्रिपेयर किया जाता है, इसका उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, ठीक है, तो मिथाइल ऑरेंज के बारे में पढ़ेंगे। इसी में आप पढ़ेंगे कांगो रेड के बारे में, कांगो रेड, मैलेकाइट ग्रीन क्या होती है, क्रिस्टल वॉलेट, फिनोल लेप्टानिल क्या है, एलिजरीन क्या होती है, इंडिगो क्या है, ये सभी आप पढ़ेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका यूनिट नंबर आठ जो लास्ट यूनिट है आपकी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण यूनिट है जो कलर से रिलेटेड है और ये यहाँ से क्वेश्चन को पूछते, पूछे जाते हैं दोस्तों, जिसमें कॉन्गो रेड पढ़ेंगे, मिथाइल ऑरेंज पढ़ेंगे, मैलेकाइट ग्रीन क्या होती है, क्रिस्टल वॉलेट क्या है, इसी के अंतर्गत एलिजरीन और इंडिगो भी शामिल रहता है, ठीक है, और क्लासिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो यूनिट नंबर आठ आपका इंपॉर्टेंट है। इसमें अब विस्तार से होल सिलेबस की बात किया जाए एक एक पॉइंट को, तो वो मैं आपको टेलीग्राम पर भेज दूंगा, जहां पर मेरा प्रयास ये था कि आप यूनिट बाय यूनिट टॉपिक से डिस्कस हो सक, हो चुके, रूबरू हो सकें, यानी आपको पता हो सके कि यूनिट के अंतर्गत क्या पढ़ना है। उसके बाद में क्या होगा, मैं होल सिलेबस तो आपको टेलीग्राम पर भेज दूंगा, बाकी अब यूनिट बाय यूनिट क्लास जब स्टार्ट होगी तो प्रत्येक यूनिट की समरी सबसे पहले मैं आपको दूंगा कि इस यूनिट के अंतर्गत आपको क्या पढ़ना है और कौन-कौन से टॉपिक सबसे इम्पॉर्टेंट रहेंगे, महत्वपूर्ण कौन-कौन से टॉपिक हैं, उनको सबसे ज़्यादा फोकस किया जाएगा, जो इम्पॉर्टेंट रहेंगे, जो आपके एग्जाम में बनने वाले हैं। क्योंकि थ्योरी की क्लास आपकी इस बार हुई नहीं है फर्स्ट सेमेस्टर में, लेकिन मेरा प्रयास है कि सेकंड सेमेस्टर में ऑल सब्जेक्ट की आपकी थ्योरी की क्लास नियमित चले, ठीक है। बस हो सकता है दोस्तों कुछ समय लगे, 25 तारीख का समय लग सकता है, क्योंकि दिक्कत है, कुछ प्रॉब्लम्स भी चल रही हैं और इन मेरे यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम चल रहा है, मेरा एग्ज़ाम भी चल रहा है दोस्तों, खुद का एग्ज़ाम, और खुद जो एग्ज़ाम में मैं जहाँ पर स्कूल में पढ़ाता हूँ वहाँ पर क्या करना पड़ता है दोस्तों, गाड़ी लगी रहती है, तो शाम तक मुझे टाइम नहीं मिलता है इस समय। तो 25 तारीख तक प्रॉब्लम्स हैं, उसके बाद में मैं आपको क्लास नियमित संचालित कराऊंगा। और मैथ और फिजिक्स के जो भी स्टूडेंट हैं हमारे, उनके लिए पवन सर आपको जल्द ही मैथ की और फिजिक्स की क्लास लेके आएंगे, जो आपको बहुत ही कारगर रहेगा सेकंड सेमेस्टर के लिए। अगर आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं तो आप प्लेलिस्ट में जो आपके इसके पहले की क्लास है 2022 की, 2022 सत्र की जो भी क्लास है आप उसको तैयार कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में वीडियोज़ हैं, सेम यही सिलेबस है, आप जा कर के प्लेलिस्ट में वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन पेपर आप वहां से देख सकते हैं, क्वेश्चन पेपर भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। कैसे एग्जाम पूछे जाते हैं, एग्जाम में कैसे प्रश्न आएंगे, तो इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मैं प्रोवाइड करा दूंगा। और जो भी हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ चुके हैं छात्र छात्राएँ, उनको व्हाट्सएप ग्रुप पर मिल जाएगा और बाकी टेलीग्राम पर दे दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों आप सबको बता दूं, कि वीडियो को सबसे ज़्यादा लोगों को में शेयर करिए और जो भी चैनल पर अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार विजिट कर रहे हैं आप, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों आपको ध्यान रखना है, आप ही हमारे लिए सब कुछ हैं और मेरा प्रयास ये रहेगा कि आप सब सहयोग बनाए रखेंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।